हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग बहुत अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube channel AK educational squad में स्वागत है। और फ्रेंड्स, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है physical education का, और उसमें जो है तीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा मोस्ट है, ठीक है। तो आज का वीडियो जो है इसमें कहीं भी पाँच सेकंड के लिए भी स्किप करने की ज़रूरत आपको नहीं पड़ेगी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा नॉलेजेबल रहने वाला है आज का वीडियो, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं, और बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण तीस क्वेश्चन लेकर आया हूँ जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करता हूँ आज का वीडियो। हमारा पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन है हमारा ओलंपिक ध्वज को, ठीक है, ओलंपिक ध्वज को 1914 में किसने डिजाइन किया, माने किसने बनाया, ठीक है। ओलंपिक ध्वज को 1914 में किसने बनाया है, तो ये बनाया है पियरे डी कुबर्टिन ने, ठीक है। और कब और ये कहाँ के रहने वाले हैं, तो ये पियरे डी कुबर्टिन जो है फ्रांस के रहने वाले हैं। इन्होंने जो ओलंपिक ध्वज था उसको 1914 में बनाया था, डिजाइन किया था, ठीक है। और, और बात करी जाए कि प्रथम बार फहराया कब गया, तो 1920 में जो है इसको प्रथम बार ओलंपिक में फहराया गया था। ओलंपिक कौन था, कौन सा था, एंटवर्प बेल्जियम ओलंपिक, ठीक है, एंट एंटवर्प ओलंपिक था जो इसको प्रथम बार उसमें फहराया गया था। और ये कब हुआ था, 1920 में एंटवर्प ओलंपिक हुआ था, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन था ओलंपिक ध्वज को 1914 में किसने डिजाइन किया, तो डिजाइन जो किया है वो है पियरे डी कुबर्टिन, जो कि फ्रांस के रहने वाले हैं, ठीक है। और बात करी जाए इसको प्रथम फहराने की, तो प्रथम 1920 में फहराया गया। कौन से ओलंपिक में, एंटवर्प ओलंपिक में फहराया गया, जो कि एंटवर्प कहाँ है, ये बेल्जियम में है, ठीक है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहा होगा। और फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा क्लियर कर देते हैं, ये जो 1900, अब आपके दिमाग में आएगा क्वेश्चन कि 1914 में बनकर तैयार हो गया था, तो ये फहराया इतनी लेट में क्यों फहराया गया, तो उस समय प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था, ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध चल रहा था, तो उसके कारण इसको 16 में फहराने की, 1916 में फहराने की जो तैयारी थी वो थी, लेकिन प्रथम विश्व युद्ध के चलते इसको मतलब 16 में नहीं फहरा पाए, बाकी बल्कि मतलब इसको 20 में फहराया गया था, ठीक है। तो जो प्रथम जो विश्व युद्ध था उसका जो समय था वो 1914 से लेकर 1918 तक चला था, ठीक है। पहला जो विश्व युद्ध चला था 1914 से लेकर 1918 तक, और जो दूसरा बात करें दूसरे की, तो उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक चला था दूसरा विश्व युद्ध। तो इसी कारण इसको 1920 में एंटवर्प ओलंपिक में फहराया गया था। चलिए उम्मीद करें समझ में आ रहा होगा। और अगला देखते हैं प्रश्न नंबर दो, ओलंपिक ध्वज में पांच गोल छल्लों छल्लों का सही क्रम है, ठीक है। ओलंपिक ध्वज में पांच गोल छल्ले जो होता है, परीक्षा में पूछ लेता है कि ओलंपिक के जो छल्ले हैं उनका जो रंग होता है तो उनका सही रंग सही क्रम क्या होता है, क्रम पूछ लेता है, तो वो आपको बताना है। तो मैंने आपके लिए एक शब्द लिख मतलब इसमें डाल दिया है निपिका हल, ठीक है, इसको याद कर लेना, ठीक है। <clears throat> इसको आप याद कर लेना और इसी से आपके जितना भी क्रम है वो सारा क्रम निकल आएगा। इसमें देखिए निपिका हल है, ठीक है, तो इसमें जो नी है यानी ना है तो इससे नीला हो जाएगा, जो पी है यानी पा है उससे पीला हो जाएगा, जो का है उससे काला हो जाएगा, हा से हरा हो जाएगा और ला से लाल हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा? लाल हो जाएगा हा से। तो इसको याद कर लेना, ये क्रम है, मतलब पहला जो है वो कौन सा रंग होगा आपका? नीला होगा। फिर जो पा जो है उससे पीला जो है दूसरे नंबर पे आएगा, तीसरे नंबर पे काला आएगा, चौथे नंबर पे हरा आएगा, पाँचवें नंबर पे लाल आएगा, ठीक है। तो ये पांच ओलंपिक है, पांच गोल छल्ले हैं, पांचों का सही क्रम है, ठीक है। तो ओलंपिक का जो छल्ला होता है उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। इसकी जो क्वेश्चन आ जाता है कि ओलंपिक छल्ले में ऊपर की कित ओलंपिक जो छल्ला होता है उसमें ऊपर कितने छल्ले होते हैं और नीचे कितने छल्ले होते हैं, तो कुछ इस प्रकार का बना होता है ओलंपिक। जो ओलंपिक जो पांच छल्ले होते हैं वो इस प्रकार से बने होते हैं। और जो ओलंपिक ध्वज होता है ये इस इस पर इस तरीके से, तो क्वेश्चन इसमें से बहुत ज़्यादा बन जाते हैं। अब इसमें से क्वेश्चन हम आपको बना के दिखाते हैं, ठीक है। अब इसका पूछ लेगा कि ओलंपिक ध्वज का रंग क्या है, तो ओलंपिक ध्वज का रंग जो पूछा जाए तो ये जो जितनी पृष्ठभूमि छल्लों को छोड़कर बाकी जितने भी आसपास मतलब ये हैं, इनका सारा जो है ये रंग होता है सफ़ेद। तो क्वेश्चन बन जाता है ओलंपिक ध्वज का रंग कैसा है, तो ओलंपिक ध्वज का रंग हो जाएगा सफ़ेद, यानी ओलंपिक ध्वज की पृष्ठभूमि जो होती है वो सफ़ेद रंग की होती है, व्हाइट कलर की होती है, ठीक है। और इसमें जो पांच छल्ले होते हैं इनका जो प्रतीक होता है क्या प्रदर्शित करते हैं, तो ये पांच छल्ले इसलिए हैं जो पांच एशिया सॉरी पांच महाद्वीप होते हैं वो वही यहाँ पे लिए गए हैं, ठीक है। ये ओलंपिक पांच जो छल्ले हैं तो ये पांचों महाद्वीपों का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो इसमें जो पहला होता है, अब इनका कलर देख लेते हैं, निपिका हल हम मैंने शब्द दिया है तो नीचे ये हो जाएगा, ठीक है, यानी नीला जो होता है वो यूरोप का होता है। फिर ये आ जाएगा पीला, ठीक है, क्या आ जाएगा? पीला आ जाएगा। पीला किसका है? एशिया का है। फिर आ जाएगा काला इधर, तो ये हो जाएगा अफ्रीका का। फिर हरा, तो ये हरा वाला हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया का, और लाल वाला जो है ये अमेरिका का हो जाएगा, ठीक है। इसको एक बार हम और क्लियर करते हैं। इस तरीके से मान लो बना होता है, इस तरीके से तीन ऊपर होते हैं, दो नीचे होते हैं, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं, इसको हम इस तरीके से डब्लू की आकृति में बना देते हैं, ठीक है। ये डब्लू की आकृति में बना दिया तो सबसे पहले ऊपर था, फिर नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर तो इसमें जहाँ जहाँ जैसे गया है उसी का क्रम हो जाएगा, ठीक है। तो इसमें जो नीला हो जाएगा तो ये नीला, ये जो है ये नीला है, ठीक है, ये नीला वाला है, ये पीला वाला है दूसरे नंबर पे, नी पी का, ये काला वाला हो जाएगा, ये हा यानी हरा हो जाएगा, और ये ला से लाल हो जाएगा, ठीक है। तो निपिका हल हो जाएगा इस तरीके से, ठीक है। तो ये वाला नीला यूरोप नीला हो जाएगा, एशिया इधर होगा ये पीला हो जाएगा, और ये अफ्रीका वाला है ये हो जाएगा काला, और ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है ये हरा हो जाएगा, और ये अमेरिका महाद्वीप है ये लाल हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद करें आपको समझ में आ रहा होगा।
तो अब इसी क्रम में याद कर लेना, कभी कभी पूछ लेता है कि एशिया का कलर, एशिया महाद्वीप का कलर किससे प्रदर्शित किया गया है, तो ये पीला हो जाएगा। अफ्रीका का पूछ लेगा, आफ्री, अफ्रीका ओलंपिक जो गोल छल, पांच गोल छल्ले हैं उसमें जो अफ्रीका का कलर है वो क्या है, अफ्रीका महाद्वीप का, तो वो काला हो जाएगा। इस तरीके से आपको बहुत सारे क्वेश्चन इसमें से बन जाएंगे। और ये इसका जो मतलब होता है विश्व बंधुत्व की भावना या भाईचारे का प्रतीक होता है, ठीक है। जो पांच गोल छल्ले होते हैं इनका मेन उद्देश्य जो होता है विश्व बंधुत्व की भावना को प्रदर्शित करना या भाईचारे का प्रतीक माना जाता है, ठीक है। चलिए उम्मीद करें समझ में आ रहा होगा आपको। अग, अगला देखते हैं प्रश्न नंबर तीन, भारत ने पहली बार ओलंपिक खेलों में भाग कब लिया? तो 1920 में लिया था। और कौन सा ओलंपिक था? एंटवर्प ओलंपिक था, ठीक है, एंटवर्प ओलंपिक था। और 1920 में भारत जब भाग लिया था तो एक भी पदक नहीं जीत पाया था। चलिए प्रश्न नंबर चौथा देखते हैं, ओलंपिया स्टेडियम की खोज किस, ओलंपिया स्टेडियम की खोज कब हुई? तो ये हुई थी 1875 में, ठीक है। कब हुई है? 1875 में हुई है। और करी किसने थी? पियरे डी कुबर्टिन ने करी थी, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। 1875 में और पियरे डी कुबर्टिन ने ओलंपि ओलंपिया स्टेडियम की खोज करी थी। और पियरे डी कुबर्टिन ने तभी से सोच लिया था कि जितने भी मतलब वो ओलंपिक game होंगे सारे ओलंपिया स्टेडियम में कराएंगे। चलिए प्रश्न नंबर पाँच देखते हैं, आधुनिक ओलंपिक मशाल की शुरुआत कब हुई? ये यहाँ पे आधुनिक मैंने इसलिए लिख लिख रखा है ताकि यहाँ से मतलब इसको रिलेट कर सकें, ठीक है। हालांकि ओलंपिक मशाल जो थी वो प्राचीन काल में भी प्रथा इसकी थी चलने की, ठीक है, प्राचीन काल में भी इसकी प्रथा थी। लेकिन बात जब क्वेश्चन आता है तो इस प्रकार से आएगा आपका क्वेश्चन, क्या होगा देखते हैं। ओलंपिक मशाल की शुरुआत कब हुई या आधुनिक ओलंपिक मशाल की शुरुआत कब हुई? तो इसमें आपको सन बताना होगा, तो 1928 से इसकी शुरुआत हुई थी, ठीक है। अब रिपीट करते हैं, प्रश्न को क्लियर करते हैं। आधुनिक ओलंपिक मशाल की शुरुआत कब हुई? तो आधुनिक ओलंपिक या ओलंपिक मशाल की शुरुआत कब हुई? तो 1928 में हुई थी, ठीक है, 1928 में हुई थी। और ओलंपिक वो कौन सा था? एम्स्टर्डम ओलंपिक था, ठीक है। 1928 में एम्स्टर्डम स्टेडियम वो एम्स्टर्डम ओलंपिक था, जो कि एम्स्टर्डम कहाँ है? ये नीदरलैंड में है, ठीक है। तो उन्नीस उन्नीस सौ अट्ठाईस में इसकी जो है शुरुआत हुई थी, किसकी? ओलंपिक मशाल की, ठीक है, मशाल जलाने की। ओलंपिक मशाल जलाने की शुरुआत कब से हुई है? 1928 से हुई है। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर प्रश्न नंबर है छः, ओलंपिक टॉर्च रिले यानी मशाल यात्रा की शुरुआत कब हुई? अब यहाँ पे क्वेश्चन दो बन जाते हैं, ठीक है। अब इसमें लोग कंफ्यूज आ जाते हैं, ठीक है। तो अब इसको क्लियर करते हैं। ओलंपिक टॉर्च रिले यानी मशाल यात्रा की शुरुआत कब से हुई है? तो 1936 के ओलंपिक से हुई है, बर्लिन में जो हुआ था। बर्लिन कहाँ है? जर्मनी में है। यहाँ से इसकी शुरुआत हुई थी। किसकी? जो 1928 में जो था, ये 1928 जो था, इसमें जो है क्या ओलंपिक में मशाल जलाने की शुरुआत करी गई थी, ठीक है। फिर इसी को, ये जो मशाल जलाई जाती थी, इसी को टॉर्च रिले का रूप दे दिया गया था। कब? 1936 में। और यहाँ से क्या क्या प्रथा चालू हुई कि मतलब मशाल यात्रा निकाली जाएगी और उन उन सभी देशों में ले जाया जाएगा जो ओलंपिक में पार्टिसिपेट करेंगे, भाग लेंगे, ठीक है। वो सारे देशों में मतलब इसको ले जाया जाता है, जलती हुई मशाल को सारे देशों में ले जाया जाता है। और उसका नाम दिया गया टॉर्च रिले या मशाल यात्रा। और इसकी शुरुआत कब से हुई है? तो 1936 में हुई थी इसकी शुरुआत। और मशाल जलाने की शुरुआत कब हुई है? तो मशाल जलाने की शुरुआत शुरुआत जो है 1928 में हुई है। और मशाल यात्रा यानी रिले टॉर्च टॉर्च रिले की शुरुआत कब हुई? तो टॉर्च रिले की शुरुआत जो है 1936 में हुई है। और किस ओलंपिक से? बर्लिन ओलंपिक, जो कि बर्लिन कहाँ है? ये जर्मनी में है, ठीक है। और जो जर्मनी में है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर सात, ओलंपिक खेलों में शपथ ग्रहण की शुरुआत कब से हुई है? तो ये हुई है 1920 एंटवर्प एंटवर्प ओलंपिक से, ठीक है। 1920 का जो एंटवर्प ओलंपिक था वहाँ से इसकी शुरुआत हुई है, किसकी? शपथ ग्रहण की। और ये एंटवर्प कहाँ है? ये बेल्जियम देश में है, ठीक है। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर आठ, ओलंपिक ओलंपिक मशाल यूनान के प्राचीन शहर ओलंपिया के किस मंदिर से जलाई जाती है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, कहीं भी एक सेकंड के स्किप करने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है। प्रश्न नंबर आठ देखते हैं, ओलंपिक मशाल यूनान के प्राचीन शहर ओलंपिया के किस मंदिर से जलाई जाती है? तो बहुत ही ध्यान से देखना, ये एक हेरा का मंदिर है, ठीक है। इस क्वेश्चन को देख लो, ओलंपिक मशाल यूनान के प्राचीन शहर ओलंपिया, यूनान यूनान का जो प्राचीन शहर है ओलंपिया, वहाँ के किस मंदिर से जलाई जाती है? तो एक हेरा नाम से मंदिर है, ठीक है, हेरा नाम का मंदिर है। और हेरा जो है ये कौन है? एक लेडीज देवता हैं, ठीक है, लेडीज देवता हैं, यानी जिनको अपने यहाँ देवी माँ बोलते हैं या पार्वती माता बोलते हैं, उसी प्रकार से वो वहाँ की देवी माता हैं, ठीक है, देवी हैं, तो देवता देवी हैं यानी लेडीज देवता हैं। और हेरा, हेरा देवता का मंदिर है या देवी का मंदिर है, हेरा देवी का मंदिर है, जहाँ से इसको जलाया जाता है। ओलंपिक के कुछ दिन पहले, जो ओलंपिक चालू होता है उसके कुछ दिन पहले वहाँ पे हेरा माता के मंदिर से इसको जलाया जाता है। और वहाँ पर जो जलाया जाता है तो इसको किसी आग से या माचिस से नहीं जलाया जाता है, इसको मतलब सूर्य की रोशनी द्वारा जलाया जाता है। कहा जाता है कि सूर्य की जो रोशनी या किरणें होती हैं उसमें जो उष्मा होती है वो काफ़ी ज़्यादा पवित्र होती है, तो इसीलिए मतलब किसी माचिस या लाइटर या फिर आग का प्रयोग नहीं किया जाता है, सीधा सूर्य की रोशनी से इसको जलाया जाता है। और उसमें ये मतलब एक प्रकार मतलब दर्पण और दर्पण की दर्पण की सहायता ली जाती है और दर्पण और सूर्य की किरणों के माध्यम से इसको मशाल को जला दिया जाता है। और उसी मंदिर में, हेरा के मंदिर में जलाया जाता है। वहीं से पूरे मतलब जितने भी मतलब भाग लेने वाले देश हैं वहीं से मतलब सबको सभी देशों में लेकर जाया जाता है मशाल को। फिर लास्ट में जिस जिस मतलब शहर में होना होता है वहाँ पर लाज लेकर जाकर उसको स्थापित कर दिया जाता है। अगला देखते हैं प्रश्न, उम्मीद करें समझ में आया होगा। पुराणों की कुल संख्या है तो पुराणों की कुल संख्या है अठारह। ठीक है, प्रश्न नंबर दस देखते हैं। महाभारत का पुराना नाम है तो महाभारत का पुराना नाम जो है वो जय संहिता है। ठीक है, क्या नाम है? जय संहिता नाम है। और इसकी जो लिखा है महाभारत को किसने लिखा है? महर्षि वेद व्यास ने लिखा है। और ये दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य है। ठीक है, महाभारत जो है आज भी दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य है। प्रश्न नंबर ग्यारह, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब हुई? तो ये हुई अठारह सौ छियानवे में। और कहाँ हुई है? तो ग्रीस की राजधानी एथेंस में हुई है। ठीक है, अठारह आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब से हुई है? तो अठारह सौ छियानवे से हुई है। और कहाँ हुई है? तो ग्रीस की राजधानी एथेंस में हुई है। और किसने करी है बात करी जाए तो करी है पियरे डी कुबर्टिन, जो कि फ्रांस के रहने वाले हैं। चलिए उम्मीद करें समझ में आया होगा। अगला प्रश्न है हमारा बारह नंबर, शीतकालीन ओलंपिक की शुरुआत कब हुई है? तो उन्नीस सौ चौबीस में हुई है। और कहाँ से हुई है? तो चारमोनिक्स फ्रांस से हुई है। ठीक है, कहाँ से हुई है? चारमोनिक्स फ्रांस से हुई है इसकी शुरुआत। हाँ, प्रश्न नंबर हमारा था बारह नंबर, शीतकालीन ओलंपिक की शुरुआत कब से हुई है? तो उन्नीस सौ चौबीस, उन्नीस सौ चौबीस से हुई है। और कहाँ से? चारमोनिक्स। और चारमोनिक्स कहाँ है? फ्रांस में है। ठीक है, उन्नीस सौ चौबीस में चारमोनिक्स ओलंपिक जो था वहाँ से इसकी शुरुआत हुई है। चारमोनिक्स कहाँ है? तो ये फ्रांस देश में चारमोनिक्स है। ठीक है, अगला देखते हैं प्रश्न, प्रश्न नंबर तेरह, ओलंपिक खेलों का आयोजन करने की मेजबानी किसको दी जाती है? तो ये ओलंपिक का जो खेल होता है उसका जो आयोजन होता है वो किसी देश को नहीं दी जाती है बल्कि शहर को दी जाती है। ठीक है, इसीलिए कहा जाता है टोक्यो ओलंपिक, फलाना ओलंपिक, धमाका ओलंपिक, मतलब देश का नाम नहीं लिया जाता है। ठीक है, जिस शहर में होता है उस शहर को मेज़बानी इसकी दी जाती है कि वो शहर इसका जिम्मेदार होगा इस game को कराने के लिए। ठीक है, तो वही हमारा क्वेश्चन है प्रश्न नंबर तेरह, ओलंपिक खेलों का आयोजन करने की मेज़बानी किसको दी जाती है? तो सीधा ऑप्शन में आएगा शहर को, तो आप वही शहर को लगा देना, ना कि देश पे टिक करना। ठीक है, उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहा होगा आपको। अगर जो वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ अपने यार दोस्तों में इसको शेयर जरूर कर देना। ठीक है, बहुत मेहनत लगती है बनाने में इस तरह के तरीके के क्वेश्चन। चलिए प्रश्न नंबर अगला देखते हैं चौदह नंबर, ओलंपिक में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? ध्यान से पढ़िएगा, बहुत ही परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ओलंपिक में भाग लेने वाली प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ये थी मेरी लीला राव, ठीक है, मेरी मेरी लीला राव थी। और ये कौन थी? भारतीय स्प्रिंट एथलीट थी, ठीक है, भारतीय स्प्रिंट एथलीट थी। और इन्होंने कब भाग लिया था ओलंपिक में? तो 1956 में, 1956 में भाग लिया था। मेलबर्न ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में भाग लिया था 1956 में, ठीक है। और चलिए उम्मीद करें हैं समझ में आया होगा। अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर पंद्रह है, भारत ने ओलंपिक खेलों, भारत ने ओलंपिक हॉकी खेल में लगातार, ठीक है, भारत ने ओलंपिक, भारत ने ओलंपिक हॉकी खेल में 1928 से 1956 तक कितने स्वर्ण पदक लगातार जीते हैं? तो ये जीते थे उन, मतलब छः जीते हैं इन्होंने। कितने स्वर्ण पदक लगातार जीते हैं? छः जीते हैं। और जबकि इसमें से दो ओलंपिक नहीं हुए थे, कौन सा? 1940 वाला और उन्नीस सौ, उन्नीस सौ चालीस, ठीक है, 1940 और चौवालीस वाला ओलंपिक नहीं हुआ था। क्यों? क्योंकि आपको पहले ही बता चुके हैं कि जो इस समय था द्वितीय विश्व युद्ध चल रहा था, तो और ये द्वितीय विश्व युद्ध कब से कब तक चला था? उन्नीस सौ उनतालीस से लेकर 1945 तक चला था, इसलिए इसमें दो ओलंपिक नहीं हुए थे। कौन कौन से? 1940 वाला और 1944 वाला, ठीक है। तो इसमें 1940 और 1944 नहीं शामिल हैं। बाकी 1928 से लेकर 1956 तक, 1928 से लेकर और 1956 तक का जो सफ़र है, इसमें जो है भारत ने हॉकी खेल में ओलंपिक में लगातार छः बार स्वर्ण पदक जीता है। चलिए उम्मीद करें हैं समझ में आ रहा होगा। प्रश्न नंबर अगला देखते हैं क्या है, सोलह नंबर, कॉमनवेल्थ game की शुरुआत कब हुई? तो इसकी शुरुआत हुई थी 1930 में, और कहाँ से हुई है? हैमिल्टन कनाडा से हुई है, ठीक है। प्रश्न नंबर अगला देखते हैं, सत्रह नंबर, एशियन game की शुरुआत कब हुई? तो एशियन game की शुरुआत जो है वो हुई है, ठीक है, एशियन game की शुरुआत कब हुई है? उन्नीस सौ इक्यावन से हुई है। कहाँ से हुई? नई दिल्ली से, ठीक है। एशियन गेम्स की जो शुरुआत हुई है उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी, भारत देश से हुई थी, नई दिल्ली से हुई थी। और इसमें जो है भारत में अभी तक ये दो बार मात्र हुए हैं game. एशियन game जो है भारत में कितनी बार हुए हैं अभी तक? तो दो बार हुए हैं। कब कब? उन्नीस सौ इक्यावन में और उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यावन में हुए हैं और कब हुए हैं? उन्नीस सौ बयासी में हुए हैं। और जो इनका प्रतीक चिन्ह है, ठीक है, वो चमकता हुआ सूरज है। एशियन गेम्स का जो प्रतीक चिन्ह है वो क्या है? चमकता हुआ सूरज है। और एशियन game का जो आदर्श वाक्य है तो वो क्या है? सदा आगे, यानी सदा प्रगतिशील, ठीक है। क्या इस, इसका जो ओलंपिक जो आदर्श वाक्य है वो क्या है? सदा आगे या सदैव आगे या सदा प्रगतिशील। आपको कोई भी ऑप्शन में मिल जाए तो समझ लेना, ठीक है, कि मतलब इसका जो आदर्श वाक्य है सदा आगे या सदैव आगे या सदा प्रगतिशील या सदैव प्रगतिशील, ठीक है, इस पर इस शब्दों का हेरफेर कर सकते हैं, ठीक है। तो जो अब इसको रिपीट करते हैं, एशियन game की शुरुआत कब हुई? तो उन्नीस सौ इक्यावन में, कहाँ से? नई दिल्ली से, ठीक है। और ये भारत में अभी तक कितनी बार हुआ है? तो उन्नीस सौ, ये दो बार हुआ है, कब कब? उन्नीस सौ इक्यावन में, उन्नीस सौ बयासी में हुआ है। और जो एशियन गेम्स की जो प्रतीक चिन्ह है वो चमकता हुआ सूरज है, ठीक है। और इस एशियन game का जो आदर्श वाक्य है वो सदैव आगे या सदा आगे या सदा प्रगतिशील, ठीक है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहे होंगे, बहुत ही ज़्यादा परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। और प्लीज़ अपने यार दोस्तों में शेयर जरूर कर देना, लाइक कर देना, ठीक है, और शेयर जरूर कर देना फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे, जहाँ पे जो भी प्लेटफॉर्म हो वहाँ पे आप इसको शेयर जरूर करना वीडियो को, क्योंकि इस तरीके से क्वेश्चन सेट करना और बनाना वीडियो बड़ी मेहनत का काम होता है भाई मेरा, ठीक है। तो प्रश्न नंबर अठारह देखते हैं, ओलंपिक खेल में विजेता को कितने प्रकार के पदक दिए जाते हैं? तो इसमें तीन प्रकार के पदक दिए जाते हैं ओलंपिक खेलों में। कौन कौन से? स्वर्ण पदक, रजत पदक, कांस्य पदक, यानी गोल्ड मेडल और सिल्वर मेडल और ब्रॉन्ज मेडल, ठीक है। स्वर्ण पदक, रजत पदक और कांस्य पदक, तीन प्रकार के पदक ओलंपिक खेलों में पुरस्कार स्वरूप दिए जाते हैं। प्रश्न नंबर उन्नीस देखते हैं, किस पुरस्कार को क्रिकेट का ऑस्कर कहा जाता है? ठीक है, किस पुरस्कार को क्रिकेट का ऑस्कर कहा जाता है? तो वो आईसीसी पुरस्कार होता है। आईसीसी की फुल फॉर्म क्या होती है? इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है, इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल होती है इसकी फुल फॉर्म। रिपीट करते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि रिपीट करते हैं इसको एक बार फिर से, किस पुरस्कार को क्रिकेट का ऑस्कर कहा जाता है? तो वो आईसीसी पुरस्कार होता है, ठीक है। यहाँ तक ये प्रश्न का उत्तर हो गया। अब इसके बारे में कुछ फैक्ट हैं उनको देखते हैं। अगला क्वेश्चन बनेगा यहाँ से, आईसीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म होता है कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, ठीक है। और फिर अगला देखते हैं क्या बनेगा कि आईसीसी की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई है पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को, ठीक है। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय दुबई में है। पहले कहाँ था? पहले लंदन में था। अब इस समय प्रेजेंट टाइम में कहाँ है? दुबई में है। दुबई, और दुबई कहाँ है? संयुक्त राष्ट्र, संयुक्त अरब अमीरात, ठीक है, दुबई संयुक्त अरब अमीरात। चलिए प्रश्न नंबर अगला देखते हैं। उम्मीद कर रहे हैं सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे। और प्रश्न नंबर बीस है, अर्जुन अवार्ड किसे दिया जाता है? तो ये अर्जुन अवार्ड दिया जाता है किस खिलाड़ी को? तो ये तीन वर्ष जो खिलाड़ी होता है उसका पिछला तीन वर्ष का रिकॉर्ड देखा, तीन या चार वर्ष का इसका रिकॉर्ड देखा जाता है कि मतलब पिछले तीन वर्षों में किस तरह का प्रदर्शन इसने किया है। तो दिया किसको जाता है? तीन, पिछले तीन वर्षों का रिकॉर्ड देखा जाता है और राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय या अंतर्राष्ट्रीय स्तर, स्तर पर उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले खिलाड़ी को अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहा होगा आपको किसको दिया जाता है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो उत्कृष्ट प्रदर्शन करता है उस खिलाड़ी को दिया जाता है। और देखा क्या जाता है, पिछले का तीन सालों का मतलब खेल प्रदर्शन देखा जाता है, ठीक है। और अर्जुन पुरस्कार में दिया क्या जाता है उस पर भी हम थोड़ी चर्चा करते हैं। तो इसकी जो शुरुआत हुई है, ठीक है, अर्जुन पुरस्कार की जो शुरुआत हुई है उन्नीस सौ इकसठ से हुई है।
समझना, उन्नीस सौ इकसठ से अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत हुई है और उसमें दिया क्या जाता है, पंद्रह लाख रुपए दिए जाते हैं। पहले जो दिए जाते थे वो साढ़े सात लाख रुपया दिया जाता था, लेकिन प्रेजेंट टाइम की बात करें तो इसमें पंद्रह लाख रुपए दिए जाते हैं। साथ में अर्जुन की कांस्य प्रतिमा, यानी जो पार्थ थे, अर्जुन थे, उनकी एक कांस्य प्रतिमा दी जाती है कांस्य की, और साथ में एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है। ठीक है, तो उन्नीस सौ इकसठ में इसकी शुरुआत हुई, पंद्रह लाख रुपए दिए जाते हैं, प्लस में अर्जुन की कांस्य प्रतिमा दी जाती है, प्लस प्रशस्ति पत्र दिया जाता है एक ठोर। ठीक है, चलिए उम्मीद करें समझ में आ रहा होगा। प्रश्न नंबर इक्कीस देखते हैं। स्पार्टा का, स्पार्टा यूनान का एक नगर राज्य था। ध्यान से पढ़िएगा, स्पार्टा यूनान का एक नगर राज्य था जो किस नदी के किनारे बसा था? तो ये था यूरोटस नदी के किनारे। किस नदी के किनारे? यूरोटस नदी के किनारे। ठीक है, प्रश्न नंबर अगला देखते हैं। प्रश्न नंबर है अगर बाईस नंबर है अगला, सबसे प्राचीन वेद है, तो सबसे प्राचीन कौन है? ऋग्वेद है। <clears throat> कौन सा है? ऋग्वेद है। और ऋग्वेद में कुल मंडल कितने हैं? क्वेश्चन आ जाता है कि ऋग्वेद में कुल मंडल कितने हैं, तो कुल मंडल मंडल इसमें हैं कितने? दस कुल मंडल हैं। ठीक है, ऋग्वेद में कितने हैं? दस मंडल हैं। क्वेश्चन हमारा क्या था, सबसे प्राचीन वेद है, तो ये ऋग्वेद हो जाएगा। ठीक है, ऋग्वेद में कुल मंडल कितने हैं? तो इसमें दस कुल मंडल हैं। और वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या चार है। ठीक है, कौन कौन सी? ऋग्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ठीक है, ये हो जाएंगे। और अगला देखते हैं प्रश्न, प्रश्न नंबर तेईस, संगीत का उल्लेख किस वेद में मिलता है? तो संगीत का जो उल्लेख है वो सामवेद में मिलता है। ठीक है, किस वेद में? सामवेद में। और प्रश्न आ जाए यदि आपसे कि सबसे छोटा वेद कौन सा है, तो सबसे छोटा वेद हो जाएगा सामवेद। और सबसे प्राचीन वेद की बात करी जाए तो हो जाएगा ऋग्वेद। और ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? तो ऋग्वेद में मंडल हैं दस ठोर। ठीक है, प्रश्न नंबर चौबीस देखते हैं। सत्यमेव जयते वाक्य किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये सत्यमेव जयते जो वाक्य है ये लिया गया है मुंडकोप उपनिषद से, मुंडकोप उपनिषद से लिया गया है। ठीक है, प्रश्न नंबर पच्चीस देखते हैं, क्या है? एक सौ दस मीटर, एक सौ दस मीटर पुरुष बाधा दौड़। क्वेश्चन देखना बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। एक सौ दस मीटर पुरुष बाधा दौड़ में स्टार्ट लाइन से प्रथम हर्डल यानी बाधा के बीच की दूरी कितनी है, आपको बताना है। ये क्वेश्चन आ जाता है परीक्षा में, कई बार आ चुका है। एक सौ दस मीटर पुरुष बाधा दौड़ में, ठीक है, स्टार्ट लाइन से प्रथम बाधा के बीच की दूरी। तो स्टार्ट लाइन हम आपको बताते हैं थोड़ा जल्दी से। जैसे मान लो इस तरीके से हर्डल बनी है, ठीक है, ये हमारा हो गया। यहाँ पे दस ठोर हर्डल रखी हैं, ठीक है। और इसमें क्या होगा, ये वाली जो है ये हमारी शुरुआत है यानी स्टार्टिंग लाइन है, ठीक है। ये स्टार्टिंग लाइन है और ये प्रथम हर्डल है, ठीक है। तो इसके जो बीच की ये दूरी होती है, पूछ रहा है कि स्टार्ट लाइन यानी स्टार्ट लाइन से पहली जो हर्डल ये वाली है, तो स्टार्ट लाइन से प्रथम हर्डल के बीच की दूरी पूछ रहा है कितनी होती है, ठीक है। तो स्टार्ट लाइन से प्रथम बाधा यानी बाधा के या हर्डल के बीच की दूरी जो होती है वो तेरह पॉइंट बहत्तर होती है, ठीक है। तेरह पॉइंट बहत्तर यानी तेरह पॉइंट सात दो मीटर, ठीक है। तेरह पॉइंट सात दो मीटर यानी तेरह पॉइंट बहत्तर मीटर होती है, ठीक है। और इसी क्रम में बात करें और इधर देखिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, तब उसमें आपको और क्लियर हो जाएगा। तो ये हो गया कि मतलब 25 नंबर को रिपीट कर देते हैं। 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में स्टार्ट लाइन से प्रथम बाधा के बीच की दूरी यानी स्टार्ट लाइन से फर्स्ट हर्डल के बीच की दूरी कितनी है, तो हो जाएगी तेरह पॉइंट बहत्तर मीटर, ठीक है। प्रश्न नंबर 26 देखते हैं। 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में अंतिम बाधा से फिनिश लाइन के बीच की दूरी कितनी होती है, तो ये आपको बताना है। तो मान लेते हैं ये ये वाली, मान लो इस पर, इस तरीके से जो बाधाएं होती हैं कुल दस होती हैं, ठीक है। मान लो हम अनुमानन ऐसे बना दिए हैं, तो इसमें जो होती है ये तो हो गई स्टार्ट लाइन और स्टार्ट लाइन हो गई, और ये वाली जो होती है पहली हर्डल होती है, ठीक है। तो इसका तो हमने आपको बता दिया है तेरह पॉइंट बहत्तर होता है, ठीक है। अभी क्वेश्चन हमारा क्या था कि 110 मीटर पुरुष बाधा दौड़ में अंतिम बाधा से फिनिश लाइन की दूरी, तो अंतिम बाधा हमारी ये वाली है, ठीक है। अंतिम बाधा कौन है हमारी, ये वाली अंतिम बाधा हो जाएगी, ठीक है। इसकी और फिनिश लाइन कौन सी होगी, फिनिश लाइन आपकी ये वाली है, ठीक है। तो इसके जो बीच की दूरी है ये बतानी है, यानी हमारी ये सभी बाधाएं हैं, ये वाली, ये सभी हमारी दस ठौर बाधाएं हैं, ठीक है। तो ये दस, ये दसवीं बाधा है और इसके और ये वाली जो अंतिम फिनिश लाइन है तो इसके बीच की दूरी पूछ रहा है, ठीक है। चित्र से समझेंगे आपको बहुत ही अच्छा क्लियर हो जाएगा। तो इसकी जो है यानी अंतिम हर्डल और फिनिश लाइन की जो बीच की दूरी है वो कितनी है, चौदह पॉइंट जीरो दो मीटर, ठीक है। कितनी हो जाएगी, चौदह पॉइंट जीरो दो मीटर हो जाएगी, ठीक है। उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहा होगा। अगला देखते हैं प्रश्न नंबर सत्ताईस है, एक सौ दस मीटर बाधा दौड़। प्रश्न नंबर सत्ताईस को देखना, एक सौ दस मीटर बाधा दौड़, सौ मीटर बाधा दौड़, चार सौ मीटर बाधा दौड़ में कुल बाधाएं होती हैं, ठीक है। यानी एक सौ दस मीटर हर्डल रेस हो या सौ मीटर हर्डल रेस हो या चार सौ मीटर हर्डल रेस हो, तो इनमें सब में कुल बाधाएं कितनी कितनी होती हैं, तो इन सभी में एक सौ दस मीटर की होगी उसमें भी दस बाधाएं होंगी, हर्डल्स हो रखी होंगी। सौ मीटर की रेस होगी तो बाधा दौड़ होगी उसमें भी दस बाधाएं यानी दस हर्डल रखी होंगी। चार सौ मीटर बाधा दौड़ होगी उसमें भी दस हर्डल रखी होंगी और वो सब में दस दस हर्डल रखी होती हैं, ठीक है। और वो सभी हर्डल्स का जो हर एक मतलब वो प्रत्येक जो हर्डल होती है बाधा होती है उसका वजन जो होता है वो दस के जी होता है, ठीक है। और सभी गेमों में चाहे एक सौ दस मीटर हो या सौ मीटर हो या चार सौ मीटर हो, सब में दस दस बाधाएँ मतलब रखी होती हैं, ठीक है। और उन उन सब का प्रत्येक का अपना दस दस जो है के जी वजन होता है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहा होगा। प्रश्न नंबर अट्ठाईस देखते हैं, वाई एम सी ए की स्थापना कब हुई? तो ये वाई एम सी ए की स्थापना कब हुई है? तो ये छः जून 1844 में हुई है, ठीक है। छः जून 1844 को हुई है। किसने करी थी? तो जॉर्ज विलियम ने करी थी, ठीक है। अठारह छः जून 1844 को वाई एम सी ए की स्थापना की गई है। किसने करी है? जॉर्ज विलियम ने करी है। कहाँ करी है? लंदन में करी थी। और लंदन है कहाँ? ये इंग्लैंड में है। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न नंबर उनतीस, वाई एम सी ए के अधीन, वाई एम सी ए के अधीन भारत में Y M C A college of physical education की स्थापना तमिलनाडु के चेन्नई शहर में 1920 में किसने की थी? ध्यान से पढ़िएगा और इसमें एक क्वेश्चन में दो दो तीन तीन क्वेश्चन बनेंगे, सारे आपको परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। देखते हैं, रिपीट करते हैं। वाई एम सी ए के अधीन भारत में Y M C A college of physical education की स्थापना तमिलनाडु के चेन्नई शहर में 1920 में किसने की थी? तो ये करी थी किसने? सी एच बक। किसने करी थी? सी एच बक ने करी थी, ठीक है। और <clears throat> सी एच बक यानी हैरी क्रो बक ने करी थी। इसके संस्थापक और प्राचार्य भी थे ये ये संस्थापक थे और इनके इसके जो पहले प्राचार्य थे वो भी यही थे, मतलब सी एच बक थे <clears throat> इस कॉलेज के। तो किसके अधीन हुई थी? वाई एम सी ए के अधीन हुई थी। और ये कहाँ हुआ था? ये तमिलनाडु चेन्नई मद्रास में इसकी स्थापना हुई थी 1920 में। और इसके जो संस्थापक थे वो सी एच बक यानी हैरी क्रो बक थे। उम्मीद कर रहे हैं समझ में आया होगा। और ये जो ये हैरी क्रो बक थे ये मूल रूप से कहाँ के रहने वाले थे? तो ये लिवरपूल पेंसिल पे, पेंसिल्वेनिया के रहने वाले थे, ठीक है। लिवरपूल पेन पेंसिल्वेनिया के रहने वाले थे, ठीक है, पेंसिल्वेनिया के रहने वाले थे। और अगला देखते हैं प्रश्न, प्रश्न नंबर तीस है। प्रश्न नंबर तीस क्या है? रामायण के रचयिता कौन है? तो रामायण के रचयिता हैं महर्षि वाल्मीकि जी, ठीक है। रामायण के रचयिता कौन है? तो रामायण के रचयिता महर्षि वाल्मीकि हैं। और रामायण में कुल कितने कांड हैं? तो रामायण रामायण में कुल सात कांड हैं। तो सातों कांडों के नाम देख लेते हैं हम, ठीक है। पहला है बाल कांड, फिर दूसरा है अयोध्या कांड, फिर तीसरा है आरण्य कांड, फिर चौथा है किष्किंधा कांड, फिर जो पांचवा है वो सुंदर कांड है, फिर छठा लंका कांड और लास्ट वाला है उत्तर कांड। अब क्वेश्चन आ जाता है कि रामायण में कुल कितने कांड हैं? तो रामायण में कुल सात कांड हैं। पूछेगा रामायण रामायण में कुल सात कांड हैं, उसमें सबसे बड़ा कांड कौन सा है? तो सबसे बड़ा कांड है बाल कांड, ठीक है। पूछ लेता है रामायण में मतलब सबसे छोटा कांड कौन सा है? तो ये किष्किंधा कांड जो है ये सबसे छोटा होता है, ठीक है। चलिए उम्मीद कर रहे हैं समझ में आ रहे होंगे। और प्रश्न नंबर इकतीस देखते हैं, योग के पितामह कौन है? ठीक है, योग के पितामह कौन है? तो ये आपको हमें कमेंट में बताना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन हमारे वीडियो का लास्ट था और उम्मीद कर रहे हैं सारे क्वेश्चन आपको पसंद आए होंगे और हमारे पढ़ाने का तरीका भी हो सकता है पसंद आया होगा और हमारी जो खांसी थी वो भी लगभग दूर हो चुकी है, तो हमें पढ़ाने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। और फ्रेंड्स उम्मीद करेंगे आपसे यदि अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबा देना। और इसी तरह के वीडियो मैं डेली अपलोड करता हूं physical education के खास करके, ठीक है। और आपको बता दें कि एक ही वीडियो में 500 क्वेश्चन physical education के, 500 क्वेश्चन साइकोलॉजी के यानी मनोविज्ञान के, और 1000 क्वेश्चन जीके और जीएस के, और 1000 क्वेश्चन हिंदी के। एक ही वीडियो में मैंने एक एक अलग अलग, जैसे 500 क्वेश्चन की physical education की वीडियो बनी है, 500 क्वेश्चन की साइकोलॉजी यानी मनोविज्ञान की बनी हुई है, 1000 क्वेश्चन की जीके जीएस की बनी हुई है, 1000 क्वेश्चन की हिंदी की बनी हुई है। जो कंप्लीट वीडियो हो उसको पढ़ने के बाद आपको लगेगा कि हाँ मैंने कुछ कंटेंट बेहतर पाया है। तो चलिए फ्रेंड्स इस, इसी तरह के मैं वीडियो कल भी अपलोड करूंगा। मिलता हूं कल फिर एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद।